आज पाँच फरवरी से बेसिक शिक्षा विभाग से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण न्यूज़ हैं उनको हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे, तो आप वीडियो कंप्लीट देखिएगा। तो सबसे पहली जो खबर बनती है वो है स्कूल कॉलेजों को खोलने के लिए केंद्र सरकार ने गाइडलाइन जारी कर दी गई है। तो इस गाइडलाइन में क्या नए नियम बनाए गए हैं उनको हम इस वीडियो में कवर करेंगे, तो देखते हैं। तो यहाँ पर भारत में कोरोना महामारी के कहर के चलते बंद कर दिए गए स्कूल कॉलेजों को दोबारा खोले जाने की तैयारी शुरू कर दी गई है। इसी के चलते केंद्र सरकार ने खुल रहे स्कूल कॉलेजों के लिए संशोधित दिशा निर्देश जारी कर दिए गए। तो इन दिशा निर्देशों में स्कूल में साफ सफाई कार्य और उनकी निगरानी के निर्देश दिए गए हैं। छात्रों को छः फीट की दूरी पर बैठने की व्यवस्था हो, ये निर्देश दिए गए हैं। स्कूल कॉलेजों में सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना होगा, ये निर्देश दिए गए हैं। और इसके साथ ही साथ अलग अलग क्लासेस के लिए सीमित फ्लेक्सिबल टाइमिंग, सभी छात्र और कर्मचारी मास्क पहनकर स्कूल पहुंचेंगे। मिड डे मील के वितरण के दौरान सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना होगा। नियमित आधार पर स्कूल परिवहन का सैनिटाइजेशन करना होगा। छात्रावासों में बिस्तरों के बीच पर्याप्त दूरी सुनिश्चित करनी होगी। स्कूल कॉलेजों को खोलने के लिए केंद्र ने गाइडलाइन जारी की है। तो इन्हीं गाइडलाइन के आधार पर स्कूलों में ध्यान रखा जाएगा और जो प्रोटोकॉल है, स्वास्थ्य और सुरक्षा प्रोटोकॉल, उनके दिशा निर्देश को पालन करना जरूरी रहेगा। ग्यारह राज्यों में स्कूल खुल चुके हैं, सोलह राज्यों में स्कूल आंशिक रूप से खोले गए हैं, जबकि नौ राज्यों में अभी शैक्षिक संस्थान बंद रखे गए हैं। अब यहाँ पर हम देखते हैं अवकाश से संबंधित सूचना। आज पाँच फरवरी को सभी बेसिक शिक्षा विभाग के स्कूल बंद रहेंगे। इसका कारण साफ है कि आज बसंत पंचमी का अवकाश रहेगा। तो यहाँ पर ये हम आपको पूरा अवकाश तालिका भी दिखा दे रहे हैं। दो हज़ार बाईस की जो अवकाश तालिका है, दिन शनिवार पाँच फरवरी बसंत पंचमी का अवकाश आज रहेगा। तो आज किसी भी प्रकार में विद्यालय नहीं खुलेगा। वही नेक्स्ट न्यूज अगर लें तो ये है, पढ़ाई के नुकसान की भरपाई के लिए स्कूलों में लागू होगा लर्निंग रिकवरी प्लान। तो ये कानपुर से न्यूज है। कोविड के चलते लंबे समय से बंद रहे स्कूलों के कारण बच्चों की पढ़ाई का नुकसान ना हो, इसके लिए लर्निंग रिकवरी प्लान तैयार किया गया है। सत्र दो हज़ार बाईस तेईस में लागू इसे किया जाएगा और बच्चों के हुए नुकसान की भरपाई की जाएगी। इसमें शिक्षकों, छात्रों और अभिभावकों को भी शामिल किया जाएगा। कक्षा एक से तीन और आगे की कक्षाओं के लिए अलग-अलग प्लान तैयार किए गए हैं। इसे केंद्रीय स्तर पर स्कूल शिक्षा विभाग ने तैयार किया है, जिसे पूरे प्रदेश में लागू किया जाएगा। इसकी तैयारी भी शुरू कर दी गई है। इसके आंशिक भाग पर पहले से भी अमल किया जा रहा है ताकि स्कूल बंदी के दौरान बच्चों को अधिक नुकसान न हो। तो इस प्रक्रिया में सभी जो बच्चे हैं उनकी ट्रेसिंग की जाएगी। अभिभावक शहरी क्षेत्र छोड़कर गांवों आदि में चले जाते हैं, उनके साथ उनका परिवार भी पलायन कर जाता है। अनेक कारणों से बच्चे स्कूल आना छोड़ देते हैं। ऐसे में हर बच्चे को तलाशने और उसकी शिक्षा को जारी रखने की जिम्मेदारी शिक्षकों को सौंपी गई है। छात्रों को दिया जाएगा स्टाइपेंड।
तो लर्निंग रिकवरी प्लान के तहत यह योजना भी तैयार की गई है। सत्र 2022-23 की शुरुआत में उच्च प्राथमिक स्तर के बच्चों को पाँच सौ रुपये की धनराशि दी जाएगी ताकि यह उनकी पढ़ाई में मदद कर सके। बच्चों के लिए पढ़ाई के अलग से प्लान तैयार कर छूटे हुए कोर्स की भरपाई कराई जाएगी। एन सी ई आर टी बच्चों के लिए ब्रिज कोर्स भी कराएगी। इसके बाद में विकल्प भी तैयार किए गए हैं। नए सत्र के लिए पढ़ाई के विकल्प भी तैयार किए गए हैं। यदि बीच सत्र में किन्हीं कारणों से स्कूल बंद होते हैं तो उनकी पढ़ाई को सतत बनाए रखने के लिए पहले से योजना तैयार की गई है। शैक्षिक सामग्री की उपलब्धता सुनिश्चित कराने के लिए विशेष प्लान तैयार किया गया है ताकि स्कूल बंदी के दौरान उन्हें इससे मदद मिल सके। ऑनलाइन की आदत भी रहेगी। शिक्षकों और छात्रों को अनेक ऑनलाइन मोड से भी कनेक्ट रखा जाएगा। शिक्षकों को प्रशिक्षण और बच्चों को लर्निंग रिकवरी के लिए पढ़ाई कराई जाएगी। इसके लिए निष्ठा दीक्षा, school readiness programme, content sending, school मोहल्ला और क्लस्टर जैसे कॉन्सेप्ट का उपयोग किया जाता रहेगा। इसका उद्देश्य बच्चों को हुए पढ़ाई के नुकसान को उबारना है।